जय श्री कृष्ण प्यारे भक्तों, आज हम सुनने वाले हैं कि आखिर पाप कहाँ कहाँ जाता है, हम जो पाप करते हैं उसका कौन कौन भागीदार होता है। तो आज इस पौराणिक कथा के माध्यम से इस पाप के बारे में जानते हैं। तो आइए कहानी को शुरू करते हैं। आज की पौराणिक कथा का सार है कि आखिर पाप कहाँ कहाँ जाता है। इसी संदर्भ में एक बार एक ऋषि ने सोचा कि लोग पाप धोने के लिए सभी गंगा जी जाते हैं, ऐसे में सारे पाप गंगा में ही समा जाते हैं, इस तरह तो गंगा भी पापी हो जाएगी। उस ऋषि ने यह जानने के लिए आखिर पाप जाता कहाँ है उसके लिए तपस्या की। तपस्या करने के फलस्वरूप देवगण प्रकट हुए। तब ऋषि ने उनसे पूछा कि गंगा में जो पाप धोया जाता है वह कहाँ जाता है। तब भगवान ने कहा कि चलो गंगा जी से ही पूछते हैं इस बारे में। ऋषि और भगवान दोनों ने ही गंगा जी से पूछा कि हे गंगे, सब लोग तुम्हारे यहाँ पाप धोते हैं, तो इसका मतलब क्या आप भी पापी हुई? तब गंगा ने कहा कि मैं कैसे पापी हो गई, मैं तो सभी पाप लेकर समुद्र को अर्पित कर देती हूँ। इसके बाद ऋषि और भगवान समुद्र के पास गए और उनसे पूछा कि हे सागर, गंगा सभी पाप आपको अर्पित कर देती है, तो क्या ऐसे में आप पापी हो गए? तब समुद्र ने कहा कि वो कैसे पापी हुआ, वो सभी पाप को भाप बनाकर बादल बना देता है। अब ऋषि और भगवान दोनों ही बादल के पास गए, उनसे पूछा कि हे बादल, समुद्र पापों को भाप बनाकर बादल बना देते हैं, तो क्या आप पापी हुए? बादलों ने कहा, मैं कैसे पापी हुआ, जिस जिसके पास भगवान और ऋषि गए उन सब ने अपना अपना पाप धो दिया। बादलों ने भी ऐसा ही बोला कि मैं कैसे पापी हुआ, मैं तो सभी पाप को वापस पानी बना देता हूँ और धरती पर ही गिरा देता हूँ। इससे ही अन्न उपजता है, इसे ही मानव खाता है। उस अन्न में जो अन्न जिस मानसिक स्थिति से उगाया जाता है और जिस वृत्ति से प्राप्त किया जाता है और जिस मानसिक अवस्था में खाया जाता है, उसी के आधार पर मानव की मानसिकता बनती है।
यही कारण है कि कहा जाता है कि जैसा खाए अन्न वैसा बनता मन। जिस वृत्ति से अन्न प्राप्त किया जाता है और जिस मानसिक अवस्था में खाया जाता है वैसा ही विचार मानव का बन जाता है। ऐसे में हमेशा भोजन शांत रहकर ही ग्रहण करना चाहिए। अन्न जिस धन से खरीदा जाए वह धन भी श्रम का होना चाहिए। यह थी पाप की कहानी। पाप को धोने गंगा जी में जाते हैं। गंगा जी ने बोला कि मैं समुद्र को दे देती हूँ। समुद्र बोला कि मैं भाप बनाकर बादलों को दे देता हूँ। बादल बोले मैं तो जमीन पर ही पानी बनाकर उसे गिरा देता हूँ। तो पाप घूम फिर कर कहाँ आया? जमीन पर। तो इसलिए कहते हैं कि जैसा आप करोगे वैसा ही आपके साथ होगा। जय श्री कृष्ण। आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। और कमेंट में हर हर महादेव जय श्री कृष्ण जरूर लिखें। फिर आते हैं ऐसी ही धार्मिक पौराणिक कथाओं के साथ। जय श्री कृष्ण।